नमस्कार दोस्तों, मैं विकास, स्वागत है आपका Study Meri Zid में। आज से हम hindi के टॉप 50 प्रश्न कराएंगे इस वीडियो से, जो आपकी जो VDO RE-EXAM की जो परीक्षा है उसके लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो आपकी जो सीरीज़ है वो आपका आज Practice set नंबर 1 है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। प्रश्न आपका पहला है कि निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर उसके नीचे दिए गए बहुविकल्पीय प्रश्नों में सही विकल्प का चयन करें। तो चलिए सबसे पहले गद्यांश पढ़ते हैं। गद्यांश है कि अनुशासन जीवन की प्रत्येक स्थिति में आवश्यक है। अनुशासन सैनिक जीवन की आत्मा है। परिवार में सद्भाव बनाए रखने के लिए इसकी आवश्यकता पहले है। समाज और राष्ट्र में शांति और सद्भावना संबंध बनाए रखने के लिए इसकी आवश्यकता भी है। ईश्वर की दृष्टि से यदि अनुशासन नहीं है तो अराजकता फैल जाएगी और यह विश्व तुरंत अस्त व्यस्त हो जाएगा। चलिए, तो इस गद्यांश से प्रश्न दिए गए हैं। प्रश्न नंबर आपका पहला है कि अनुशासन किसकी आत्मा है? ऑप्शन ए सैनिक जीवन की, ऑप्शन बी हर व्यक्ति की, ऑप्शन सी ईश्वर की, ऑप्शन डी राष्ट्र और समाज की। तो अनुशासन किसकी आत्मा है? तो अनुशासन जो है वो सैनिक जीवन की आत्मा है, यानी ऑप्शन ए सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 2 है कि विश्व के अस्त व्यस्त होने का कारण क्या है? ऑप्शन ए अनुशासन होना, ऑप्शन बी अनुशासन न होना, ऑप्शन सी अराजकता फैलना, ऑप्शन डी सद्भावना न रहना, यानी सद्भाव न रहना। तो प्रश्न दूसरे का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका अनुशासन न होना, यानी अनुशासन नहीं होगा तो विश्व का जो अस्त व्यस्त हो जाएगा, यानी कारण होने, कारण क्या है? विश्व का अस्त व्यस्त होना। प्रश्न नंबर 3 है कि अनुशासन क्यों आवश्यक है? ऑप्शन ए सद्भाव और शांति के लिए, ऑप्शन बी परिवार में सद्भाव और समाज तथा राष्ट्र में शांति और सद्भावपूर्ण संबंध बनाए रखने के लिए, ऑप्शन सी सैनिक जीवन को स्वस्थ बनाने के लिए, ऑप्शन डी स्थिति को कायम रखने के लिए। तो प्रश्न 3 का जो आंसर है वो ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर 4 है, इनमें से कौन सा शब्द शब्दालंकार नहीं है? ऑप्शन ए श्लेष, ऑप्शन बी वीप्सा, ऑप्शन सी उपमा, ऑप्शन डी वक्रोक्ति। तो यहां पर ऑप्शन जो सी है यानी उपमा अलंकार, वो शब्दालंकार का भेद नहीं है, वो किसका है? तो यह है अर्थालंकार का भेद। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर 5 है कि grass on other side always looks greener का hindi अर्थ क्या होगा? ऑप्शन ए दूर के ढोल सुहावने लगते हैं, ऑप्शन बी पेड़ धरती को सुंदर बनाते हैं, ऑप्शन सी परिवर्तन प्रकृति का नियम है, ऑप्शन डी जीवन मात्र ही संघर्षपूर्ण है। तो प्रश्न नंबर 5 का जो आंसर है वो ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, यानी दूर के ढोल सुहावने लगते हैं।
आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर छह है कि पंकज, जलद आदि किस प्रकार के शब्द हैं। ऑप्शन ए रूढ़ हैं, ऑप्शन बी यौगिक हैं, ऑप्शन सी योगरूढ़ हैं, ऑप्शन डी मिश्रित हैं। तो प्रश्न नंबर छह का जो आंसर है वो ऑप्शन सी यानी योगरूढ़ सही हो जाएगा। यानी पंकज और जलद जो हैं वो योगरूढ़ शब्द के उदाहरण हैं। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न अगला देखेंगे। प्रश्न नंबर सात है कि देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ हुआ था। ऑप्शन ए पाणिनिकृत अष्टाध्यायी में, ऑप्शन बी अपभ्रंश साहित्य में, ऑप्शन सी अमीर खुसरो की पुस्तकों में, ऑप्शन डी जय भट्ट के शिलालेख में। तो प्रश्न नंबर सात का जो आंसर है वो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, यानी जय भट्ट के शिलालेख में। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर आठ है कि सभी महाप्राण वर्णों वाला वर्ग कौन सा है। ऑप्शन ए ख छ ठ, ऑप्शन बी ध च ड़, ऑप्शन सी म श ध, ऑप्शन डी य द घ। तो प्रश्न आठ का जो आंसर है ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। अब बात आती है अल्पप्राण और महाप्राण क्या होते हैं। तो अल्पप्राण वे होते हैं जिनके उच्चारण में मुख से हवा ज्यादा निकलती है उन्हें महाप्राण कहते हैं, और जिनके उच्चारण में मुख से हवा कम निकलती है उन्हें अल्पप्राण कहते हैं। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर नौ है कि स्पर्श व्यंजन कंठ ध्वनि है, अघोष और महाप्राण ध्वनि है। यानी स्पर्श व्यंजन भी है, कंठ भी है, अघोष भी है और महाप्राण भी है। कौन सा इनमें से? ऑप्शन ए क, ऑप्शन बी ग, ऑप्शन सी ख, ऑप्शन डी घ। तो यहां पर ऑप्शन जो सी है आपका सही हो जाएगा, यानी स्पर्श खा जो है वो स्पर्श व्यंजन भी है, उच्चारण स्थान ख का जो है वो कंठ है, अघोष वर्ण है और ये महाप्राण भी है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर दस है कि समीप छोटा तथा गौड़ के अर्थ में कौन सा उपसर्ग है। ऑप्शन ए उर, ऑप्शन बी उत, ऑप्शन सी उब, ऑप्शन डी उप। तो प्रश्न दस का जो आंसर है वो ऑप्शन डी यानी उप सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर ग्यारह है, मुझे बताओ कि तुम्हारा जन्म कब और कहां हुआ था, वाक्य का भेद बताइए। ऑप्शन ए सरल वाक्य है, ऑप्शन बी आश्रित वाक्य है, ऑप्शन सी संयुक्त वाक्य है या ऑप्शन डी मिश्र वाक्य है। मुझे बताओ कि तुम्हारा जन्म कहाँ हुआ था, जो वाक्य है वो कैसा है, मिश्र वाक्य है, यानी ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर बारह है कि सर्प, मेढक, सिंह, घोड़ा, वानर, हाथी आदि को समझाने वाला शब्द है। ऑप्शन ए पशु, option B Shiv, option C Hari, option D कपिश। तो प्रश्न बारह का जो आंसर है ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, नहीं हरि। सर्प, मेढक, सिंह, घोड़ा, ये जो शब्द है वो हरि के ही हैं, यानी हरि के इतने अर्थ होते हैं।
आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर तेरह है, दांत काटी रोटी मुहावरे का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन ए गहरी दोस्ती, ऑप्शन बी प्रतिवाद करना, ऑप्शन सी गहरी दुश्मनी, ऑप्शन सी पीछे पड़ना। तो प्रश्न तेरह का जो आंसर है ऑप्शन ए सही हो जाएगा, यानी गहरी दो, दोस्ती। दांत काटी रोटी का अर्थ होता है गहरी दोस्ती। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर चौदह है कि अर्चना अत्यंत सुंदर है, रेखांकित पद का भेद बताइए। ऑप्शन ए, इसमें जो अत्यंत है वो क्या है? ऑप्शन ए विशेषण, ऑप्शन बी प्रविशेषण, ऑप्शन सी विशेष्य विशेषण, ऑप्शन डी सविशेषण। तो प्रश्न चौदह का जो आंसर है वो ऑप्शन बी यानी प्रविशेषण सही हो जाएगा। अब प्रविशेषण क्या होते हैं? वे विशेषण जो विशेषण की भी विशेषता बतलाते हैं, नहीं वे शब्द जो विशेषण की भी विशेषता बतलाते हैं उन्हें प्रविशेषण कहते हैं। यानी अर्चना सुंदर है, यानी सुंदर तो विशेषण है लेकिन कैसी है? अत्यंत सुंदर है। सुंदर की भी विशेषता बतला रहा है, कैसी है? अत्यंत है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पंद्रह, उनके द्वारा अपना काम अब तक समाप्त नहीं किया गया, अंग्रेजी अनुवाद करिए। Option A by them their work has yet not been finished, option B their work has not yet been finished by them, option C their work has not been finished yet, option D their works have not yet been completed by them. तो प्रश्न पंद्रह का जो आंसर है ऑप्शन जो बी आपका सही हो जाएगा, यानी उनके द्वारा अपना काम अब तक समाप्त नहीं किया गया, यानी their work has not yet been finished by them. चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपका अगला देखेंगे। प्रश्न नंबर आपका अगला है, प्रश्न नंबर है सोलह। प्रश्न है निम्नलिखित में से तत्सम शब्द का चयन करिए। ऑप्शन ए शिखा, ऑप्शन बी चंदा, ऑप्शन सी रात, ऑप्शन डी बात। तो प्रश्न सोलह का जो आंसर है वो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, यानी शिखा जो शब्द है वो कैसा है? तत्सम शब्द है। बाद बाकी आपके सभी शब्द कैसे हैं? तो बाद बाकी सभी शब्द आपके तद्भव शब्द हैं। प्रश्न नंबर सत्रह है कि सोना का पर्यायवाची शब्द है। ऑप्शन ए पन्नग, ऑप्शन बी ललित, ऑप्शन सी चित्ताकर्षक, ऑप्शन डी जातरूप। तो प्रश्न सत्रह का जो आंसर है वो आपका सही हो जाएगा, यानी ऑप्शन डी यानी जात रूप। सोना का जो पर्यायवाची है वो कौन सा है? जात रूप है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर अठारह है, निम्न विकल्पों में से एक सही विकल्प छांटिए। ऑप्शन ए जीवन क्षणभंगुर है, व्यर्थ नष्ट ना करें। ऑप्शन बी जीवन क्षणभंगुर है, व्यर्थ नष्ट नहीं करें। ऑप्शन सी जीवन क्षणभंगुर है, हैं, व्यर्थ नष्ट ना करें। ऑप्शन डी जीवन क्षणभंगुर है, व्यर्थ नष्ट ना करें। तो प्रश्न अठारह का जो आंसर है वो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, यानी जीवन क्षणभंगुर है, व्यर्थ नष्ट ना करें।
आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 19 है कि अनिश्चयवाचक सर्वनाम का अपादान कारक में बहुवचन रूप क्या होगा? ऑप्शन ए किसी से, ऑप्शन बी किन से, ऑप्शन सी किन्हीं से, ऑप्शन डी किन को। तो प्रश्न 19 का जो आंसर है वो ऑप्शन सी यानी किन्हीं से सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 20, प्रत्याशा शब्द में उपसर्ग है। ऑप्शन ए आ, ऑप्शन बी प्र, ऑप्शन सी प्रति, ऑप्शन डी प्रत्या। तो प्रश्न 20 का जो आंसर है ऑप्शन सी यानी प्रति आपका सही हो जाएगा। यानी प्रत्याशा शब्द में उपसर्ग क्या है? तो प्रति उपसर्ग है। प्रश्न नंबर 21 है, यदि सभी राज्य सरकार को कोई एक सरकारी पत्र भेजा गया हो तो उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए सूचना, ऑप्शन बी परिपत्र, ऑप्शन सी आज्ञा पत्र, ऑप्शन डी अधिसूचना। यानी सभी राज्य सरकारों को कोई एक सरकारी पत्र भेजा जाए तो उसे क्या कहेंगे? तो उसे कहते हैं परिपत्र, यानी ऑप्शन जो बी है सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर 22 है कि धूसर का पर्यायवाची शब्द होगा। ऑप्शन ए खनक, ऑप्शन बी सदन, ऑप्शन सी बेसर, ऑप्शन डी गजबदन। तो धूसर जो है वो किसका पर्यायवाची है? तो धूसर जो है वो बेसर का पर्यायवाची, ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 22। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर 23 है कि यदि आपको अपने मित्र को पत्र लिखना पड़े तो संबोधन में क्या लिखेंगे? ऑप्शन ए आदरणीय मित्र, ऑप्शन बी पूजनीय मित्र, ऑप्शन सी प्रिय मित्र या ऑप्शन डी महोदय। तो प्रश्न 23 का जो आंसर है ऑप्शन सी यानी प्रिय मित्र सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 24 है कि कौन सा अधिकरण तत्पुरुष समास नहीं है? Option A Purushottam, option B Deshatan, option C Kulshreshtha, option D धर्मभ्रष्ट। तो प्रश्न 24 का जो आंसर है ऑप्शन डी यानी धर्मभ्रष्ट सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर 25 है कि पंजाब में हिंदी का प्रचार किसने किया? Option A Sadal Mishra, option B Shraddharam Phillauri, option C Lallu Lal, option D Raja Ram Mohan Roy. तो प्रश्न 25 का जो आंसर है ऑप्शन बी श्रद्धाराम फुल्लोरी। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर 26 है कि अतियुक्त शब्द में संधि है। ऑप्शन ए दीर्घ, ऑप्शन बी गुण, ऑप्शन सी यड़, ऑप्शन डी अयादि। तो प्रश्न 26 का जो आंसर है ऑप्शन सी यानी अतियुक्त में संधि कौन सी है? तो इसमें यड़ स्वर संधि है। जब भी आधा अक्षर आयो, आधे अक्षर के बाद या तो या हो या वा हो, तो वहां संधि कौन सी होती है? तो वहां यड़ स्वर संधि होती है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका अगला देखेंगे, प्रश्न नंबर आपका 27 है, इनमें से कौन सा कथन असत्य है? ऑप्शन ए अर्धशासकीय पत्र मित्रता पूर्ण भाषा में लिखा जाता है, ऑप्शन बी संबोधन के लिए प्रिय लिखा जाता है, ऑप्शन सी स्वनिर्देश के लिए आपका सद्भावी लिखा जाता है, ऑप्शन डी इनमें भेजने वाले हस्ताक्षर करके पद का उल्लेख भी करता है। तो प्रश्न 27 का जो आंसर है ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, यानी में प्रश्न 27 का जो आंसर है वो ऑप्शन डी, ठीक है, यानी इनमें जो भेजने वाला जो है हस्ताक्षर करके पद का उल्लेख भी करता है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 28 है कि drawing man catches a straw का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन ए डूबने वाले को तिनके का सहारा देता है, ऑप्शन बी डूबने वाले को भगवान बचाता है, ऑप्शन सी डूबते को तिनके का सहारा, या ऑप्शन डी डूबने वाला खुद को बचाने का संघर्ष करता है। तो प्रश्न 28 का जो आंसर है ऑप्शन सी यानी डूबते को तिनके का सहारा सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर 29 है कि आहट वा आहट आवट आस आदि किस प्रकार के तद्धित प्रत्यय हैं? ऑप्शन ए कर्तृत्ववाच्य, ऑप्शन बी कर्मवाच्य, ऑप्शन सी भाववाच्य, ऑप्शन डी संबंधवाचक। तो प्रश्न 29 का जो आंसर है ऑप्शन सी यानी भाववाच्य सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न अगला है कि पुल्लिंग वाचक शब्द छांटे, यानी पुल्लिंग शब्द छांटना है, इनमें से कौन सा है? प्रश्न ए कैमरा, ऑप्शन बी पायल, ऑप्शन सी प्लेट, ऑप्शन डी तलवार। तो यहां पर प्रश्न नंबर 30 का जो आंसर है वो ऑप्शन ए यानी कैमरा जो है वो कैसा है? पुल्लिंग शब्द है। अब पुल्लिंग और स्त्रीलिंग कैसे पहचानेंगे? तो देखिए शब्द के आगे मेरा और मेरी, मेरा और मेरी जोड़ने से मेरा किसके लिए प्रयोग करता है? लड़का प्रयोग करता है, और मेरी कौन करता है? लड़की प्रयोग करता है। तो मेरा कैमरा, मेरी कैमरा तो नहीं होता है, मेरा कैमरा, तो ये शब्द कैसा है? पुल्लिंग है, ठीक है। प्रश्न नंबर 31 है कि हथियाना चिकनाना किस प्रकार की क्रिया है? ऑप्शन ए नाम धातु, ऑप्शन बी प्रेरणार्थक, ऑप्शन सी यौगिक, ऑप्शन डी संयुक्त। तो प्रश्न 31 का जो आंसर है ऑप्शन ए यानी नाम धातु क्रिया सही हो जाएगा। अब नाम धातु क्रियाएं क्या होती हैं? वे क्रियाएं जिनका निर्माण संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण इनसे होता है, उन क्रियाओं को नाम धातु क्रियाएं कहते हैं। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर 32 है कि जो शब्द वाक्यांशों, वाक्य तथा शब्दों को जोड़ते हैं उन्हें क्या कहते हैं? ऑप्शन ए व्याधिकरण, ऑप्शन बी संबंधीकरण, ऑप्शन सी समानाधिकरण, ऑप्शन डी समुच्चय बोधक। तो प्रश्न 32 का जो आंसर है वो ऑप्शन डी यानी समुच्चय बोधक सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न 33 है कि उद्देश्य में कर्ता के साथ और क्या रहता है? ऑप्शन ए कर्ता विस्तार, ऑप्शन बी कर्ता पूरक, ऑप्शन सी कर्ता विधेय, ऑप्शन डी विधेय पूरक। तो प्रश्न 33 का जो आंसर है ऑप्शन ए यानी कर्ता विस्तार रहता है सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर 34 है कि भाववाच्य छांटिए। ऑप्शन ए दादाजी के द्वारा अनिल को डांटा गया, ऑप्शन बी तोते से उड़ा नहीं गया, ऑप्शन सी अशोक ने आइसक्रीम खाई, ऑप्शन डी चोर पकड़ा गया। तो प्रश्न 34 का जो आंसर है ऑप्शन बी यानी तोते से उड़ा नहीं गया, ये कैसा है? तो ये वाक्य जो है भाववाच्य है।
चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपका अगला देखेंगे। प्रश्न आपका 35 है कि लज्जा किस लेखक या लेखिका की कृति है? ऑप्शन ए तलिश, अ, तशमीला, Taslima Nasreen, sorry Taslima Nasreen, option B Yashpal, option C Kanhaiya Lal, option D Jainendra Kumar. तो प्रश्न 35 का जो आंसर है ऑप्शन ए सही हो जाएगा, तसलीमा नसरीन। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर 36 है कि तेज गर्मी में चलने के कारण वह हो गया। ऑप्शन ए सही विकल्प का चयन करना है, निश्चेतन, ऑप्शन बी निर्जीव, ऑप्शन सी मृत, ऑप्शन डी अचेतन। तो प्रश्न 36 का जो आंसर है ऑप्शन डी यानी अचेतन सही हो जाएगा। अचेतन का मतलब होता है बेहोश यानी मूर्छित। प्रश्न 37 है कि कई दर्शकगण किस विशेषण का उदाहरण है? ऑप्शन ए निश्चित संख्यावाचक विशेषण, ऑप्शन बी अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण, ऑप्शन सी निश्चित परिमाणवाचक विशेषण, ऑप्शन डी अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। तो प्रश्न 37 का जो आंसर है ऑप्शन बी सही हो जाएगा, यानी अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण, क्योंकि दर्शकों को तो गिना जा सकता है लेकिन कई हैं यानी निश्चित नहीं है, 100 50 ये तो ऐसे तो निश्चित नहीं है। चलिए प्रश्न अगला है प्रश्न नंबर 38, कदाचित शाम तक वो वापस आ जाए, इस वाक्य में प्रयुक्त काल को पहचाने। ऑप्शन ए सामान्य भविष्यत, ऑप्शन बी संदिग्ध भविष्यत, ऑप्शन सी संदिग्ध भूतकाल, ऑप्शन डी संभाव्य भविष्यत। यानी कदाचित शाम तक वो वापस आ जाए, प्रश्न 38 का जो आंसर है ऑप्शन डी यानी संभाव्य भविष्यत सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर 39 है कि नीचे लोकोक्तियां और उनके अर्थ दिए गए हैं, इनमें से गलत अर्थ वाली लोकोक्ति का चयन करना है। ऑप्शन ए है आगे नाथ ना पीछे पगहा यानी बंधनहीन, ऑप्शन बी तीन तेरह होना संगठित होना, ऑप्शन सी एक टकसाल के ढले हैं सब एक जैसे हैं, ऑप्शन डी आंख के अंधे गांठ के पूरे मूर्ख लेकिन धनवान। तो प्रश्न 39 का जो आंसर है ऑप्शन बी यानी तीन तेरह होना का मतलब होता है तितर बितर होना, संगठित इकट्ठे कैसे हो सकते हैं भाई। प्रश्न 40 है कि सख्यागमन का सही संधि विच्छेद क्या होगा? ऑप्शन ए सखी धन आगमन, ऑप्शन बी सखी धन आगमन, ऑप्शन सी सखी धन गमन, ऑप्शन डी सख्या धन गमन। तो प्रश्न 40 का जो आंसर है ऑप्शन ए यानी सखी धन आगमन सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर 41 है, जब किसी सामान्य बात का विशेष बात से तथा विशेष बात का सामान्य बात से समर्थन किया जाए वहां कौन सा अलंकार होता है? ऑप्शन ए विरोधाभास, ऑप्शन बी संदेह, ऑप्शन सी अर्थान्यास, ऑप्शन डी विशेषोक्ति। तो प्रश्न 41 का जो आंसर है ऑप्शन सी यानी अर्थांतरन्यास अलंकार सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न 42 है कि पसीने से युक्त वाक्य के लिए शब्द क्या होगा? ऑप्शन ए पासयुक्त, ऑप्शन बी स्वेदिस, ऑप्शन सी स्वेदित, ऑप्शन डी पसीदित। तो प्रश्न 42 का जो आंसर है ऑप्शन सी यानी स्वेदित सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और आपका अगला प्रश्न देखेंगे। प्रश्न अगला है प्रश्न नंबर 43, किस भाव की परिपक्व अवस्था को रस कहा जाता है? ऑप्शन ए अनुभाव, ऑप्शन बी विभाव, ऑप्शन सी संचारी भाव या ऑप्शन डी स्थायी भाव। तो प्रश्न 43 का जो आंसर है ऑप्शन डी यानी स्थायी भाव सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर 44 है कि भारतवर्ष के लिए हिंदी भाषा का नाम सबसे पहले किसने सुझाया? Option A Rabindranath Tagore, option B Madan Mohan Malviya, option C Raja Ram Mohan Roy, option D Mahatma Gandhi. तो प्रश्न 44 का जो आंसर है ऑप्शन ए यानी रविंद्रनाथ ठाकुर सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 45 है कि रघुपति राघव राजा राम में कौन सा अलंकार है? ऑप्शन ए श्लेष, ऑप्शन बी अनुप्रास, ऑप्शन सी रूपक, ऑप्शन डी उपमा। तो रघुपति राघव राजा राम पंक्तियों में जो अलंकार है वो कौन सा है? तो अनुप्रास अलंकार है, यानी जिन अलंकार में किसी वर्ड की आवृत्ति बार बार हो, तो यहाँ पर रा वर्ड की आवृत्ति बार बार हो रही है, तो यहाँ पे कौन सा अलंकार हो जाएगा? अनुप्रास अलंकार। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 46 है कि याचना शब्द का बहुवचन रूप क्या होगा? ऑप्शन ए याचनई, ऑप्शन बी याचनाएं, ऑप्शन सी याचनाओं, ऑप्शन डी याचना। तो प्रश्न 46 का जो आंसर है ऑप्शन डी यानी याचना ही होता है, सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 47 है कि निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी शब्द भाववाचक संज्ञा शब्द हैं? ऑप्शन ए अमीर गरीब समूह मिठास, ऑप्शन बी जबानी खटास पुस्तक गंगा, ऑप्शन सी रसीला कड़वाहट बुढ़ापा उन्नति, ऑप्शन डी धैर्य चालाकी उदासी सूर्य। तो प्रश्न 47 का जो आंसर है ऑप्शन सी यानी रसीला कड़वाहट बुढ़ापा उन्नति कैसी संज्ञाएँ हैं? तो ये सभी संज्ञाएँ भाववाचक हैं। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर अड़तालीस है कि नेचुरल जस्टिस का हिंदी आशय क्या होगा? ऑप्शन ए नैसर्गिक न्याय, ऑप्शन बी निसर्गत न्याय, ऑप्शन सी प्राकृतिक का न्याय, ऑप्शन डी प्रकृति विषयक न्याय। तो प्रश्न 48 का जो आंसर है ऑप्शन ए यानी नैसर्गिक न्याय सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर उनचास है कि ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन वर्ष 2018 में कहां आयोजित हुआ था? Option A Mauritius, option B Bharat, option C दक्षिण अफ्रीका या ऑप्शन डी यूके। तो प्रश्न उनचास का जो आंसर है ऑप्शन ए यानी मॉरिशस सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर 50, अपरिहार्य का अंग्रेजी अर्थ क्या होता है? Option A justified, option B urgent, option C unavoidable, option C necessity.
तो प्रश्न 50 का जो आंसर है ऑप्शन सी सही हो जाएगा आपका। तो ये थे आपके 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न जो मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से करा दिए हैं। मिलते हैं हम आपको अगले वीडियो में नए प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।